आओ कुछ बात elonmusk के बारे में करें। elonmusk को सब जानते हैं, world most futuristic man. Future में क्या होने वाला है मानो उन्हें सब पता होता है। दुनिया में इतने पेशेंस वाले लोग बहुत कम पाए जाते हैं। इन्हें किताबें पढ़ना बहुत पसंद है। इन्होंने बचपन में इतनी किताबें पढ़ी हैं कि शायद एक पीएचडी होल्डर ने इतनी ना पढ़ी हो। elonmusk की पहली कमाई जिसमें उन्होंने एक गेम बनाया था मात्र 12 साल की उम्र में, उन्होंने वो गेम डॉलर फाइव हंड्रेड में एक अमेरिकन कंपनी को बेच दी थी। और आजकल के बच्चे सिर्फ गेम खेलना जानते हैं। ये इंसान इतना पॉजिटिव है अपने लाइफ को लेकर कि अगर इनके एम्प्लॉय ने इनसे कह दिया कि मुझे नहीं समझ आ रहा मैं क्या करूँ, तो वो उसकी छुट्टी उसी दिन कर देते हैं, मतलब निकाल देते हैं। उनका कहना है कि होगा, कैसे नहीं होगा। आज शायद यही सब बातें उन्हें यहाँ तक लेकर आई है। उन्होंने अपने टेलीविज़न इंटरव्यू में कहा था, failure is only option which can boost you. आज ये ऐसा इंसान बन चुका है कि पूरे क्रिप्टो मार्केट को एक ट्वीट पे हिला देता है। टेस्ला मोटर्स का नाम तो सबने सुना है। ये इंसान ने लोगों की सोच से कई अधिक ज़्यादा दूर तक सोच के रखा है। Driverless car, electric vehicles, pollution control के लिए। ये दुनिया में इक्कीसवें सबसे शक्तिशाली इंसान माने जाते हैं। जहां आज के बच्चे खिलौने की और गेम्स की जिद करते हैं, वहीं पे elonmusk 12 से 15 घंटे रोज पढ़ते रहते थे। The more you read the more you gain. Elon Musk की कंपनीज में Zip two, X dot com, PayPal, SpaceX, Tesla, Solar City, Hyperloop, open artificial intelligence, Neuralink, the Boring Company, ये सब शामिल है। जब इन्होंने सोचा कि मैं मंगल ग्रह पे जीवन लाऊंगा, तब ये तुरंत रशिया के लिए रवाना हुए थे। वहाँ रशिया में इन्होंने कहा कि मुझे मार्स पे जाना है, मेरी अरेंजमेंट करें। रशियंस को इनका प्रोजेक्ट पसंद नहीं आया और रिजेक्शन का सामना करना पड़ा। वापस आने के बाद खुद ही स्पेसएक्स कंपनी खोली और आज स्पेसएक्स कहाँ है सबको पता है। किसी ने नहीं सोचा था कि स्पेसएक्स का विजन सक्सेसफुल होगा। तीन बार लगातार हार हुई थी इनकी स्पेसएक्स में। जब इन्होंने अपना पहला रॉकेट लॉन्च किया, इंजन खराब हो गई और बड़ा धमाका हुआ। दूसरी बार रॉकेट ऑर्बिट में ही नहीं पहुंचा और तीसरी बार जाते ही ऑफ रूट हो गया और ये बैंकरप्ट भी हो गए थे। जितने पैसे थे सब चले गए थे और दूसरों से कर्जे लेके एक बार फिर से लॉन्च किया। नासा ने भी इन्हें प्रोजेक्ट दे दिया। आज कौन है elonmusk, शायद सब जानते हैं। ऐसे और जानकारियाँ पाने के लिए सब्सक्राइब करें, लाइक और शेयर करना ना भूलें।